आज हम आपको पांच ऐसे होम आइडियाज दिखाने वाले हैं जिनका इस्तिमाल करके कोई भी वेक्ति अपने नॉर्मल घर को सपनों के कलपना के बरे हकीकत में तबदिल कर सकता है सभी पांच आइडियाज को देखने के बाद आप अपने घर में कुछ तो बदलाव जरूर से करेंगे लेट्स केट स्टार्टेड आजकल ज्यादतर लोग घर को सुन्दर बनाने के लिए उनके अंधरी और बाहरी दिवारों पर अलग अलग कलर्स डिजाइन की टाइल्स लगवाना पसंद करते हैं क्योंकि एक बार टाइल्स दिवार पर लग जाने के बाद हमेशा सफेदी पेंट जैसे बार बार के खर्चों से छुटती मिल जाती है पर कुछ सालों बाद टाइल्स का डिजाइन बोर करने लगता है जिने बदलने का मतलब है और ज्यादा खर्चा इसका सस्ता और कमाल का आइडिया आया टाइल्स स्टीकर्स नाम की कमपनी को इन्होंने हजारों तरह के स्टीकर्स डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन और कलर्स के साथ तैयार किये जिनने टाइल्स पर कोई भी व्यक्ति लगा कर अपने पुराने घर की शकल ही बदल सकता है सबसे बड़ी बात ये स्टीकर्स टाइल्स के मुकाबले बहुत ज्यादा सस्ते होते हैं जिनने लगाने के बाद जब कुछ साल बीज जाते हैं तो दोबारा फिर से कम खर्चे में इन्हें बदला जा सकता है ना घर में किसी परकार की गंदगी फैलाओ ना समान हखाने की जरूरत बस इन्हें टेप की तरह यूज करो अपनी पुरानी टाइल्स को नया डेजाइन और रूप दे दो आपके घर में अलमारी होगी जरूर होगी हाँ वो इस्टील आइरन या फरनीचर की हो सकती है लेकिन दोस्ट ये अलमारी या यू कहलें स्लेप और ड्रोर कमबाइन सिस्टम वाकई में लाजवाब है जिसे ओफिस और घर दोनों जगे यूज भी किया जा सकता है कम से कम जगे में ये अपना साइज बढ़ा सकती है एक्सपैंड होने के साथ साथ ये हर एंगल पर घूमा कर रोकी जा सकती है इसका फ्रन्ट आप अपने मताबिक सेट कर सकते हैं बुक्स, मैगजीन, गिफ्ट जैसी तमाम चीज़े इसमें रखी जा सकती हैं इस फिंगर जोइंट केबिने इसमें मौजूद है जो की स्क्रेच रजिस्टेंस है मतलब हर सूरत में ये कैबिनेट कम्माल का है नमबर त्री बिल्ड टाइनी बिल्ड टाइनी एक ऐसी कंपनी है जो पहियों पर चलने वाले छोटे घर बनाती है इन घरों में सारी सुविधाएं कुछ इस तरह फिट कर दी जाती है कि देखने वाला हैरानी रह जाए यहां आप इनके घर की सीडियां ही देख सकते हैं ये ना सिर्फ सीडियां है बलकि ड्रॉर्स का भी काम करती है जो बहुत सी चीजे रहने में काम में ली जा सकती है साइड में बनी स्पेस में तो इन्होंने फ्रिज तक को ही डाला नमबर फोर आयोटा टॉयलेंट घरों में टॉयलेट सबसे एहम चीजों में से एक है और इस फिल्ड में हमेशा से बदलाव आते रहे हैं अभी आपके सामने पेश है सबसे यूनिक टॉयलेट जो जगे बहुत ही कम लेता है इसका डिजाइन सबसे एहम है जो टॉयल का फोल्डिंग सिस्टम यूज करने के बाद बातरूम में जगे बची रहती है यकीनन जब भी कोई नया रहती आपके घर का पहली बार टॉयलेट यूज करेगा वह हैरान रह जाएगा आयोटा के इस टॉयलेट इन्वेंशन से नमबर फाइब रूडी कास क्यूब ये शा इस पेस सेविंग बनाया गया है ऐसी ही और शांदार मशीने देखने के लिए बने रहे हमारे साथ मिनी माइंड एस डी पर सब्सक्राइब कर हमें अपना प्यार और सपोर्ट करें ताकि हम आपको और ऐसी ही मशीने दिखाते रहें आज के लिए ठैंक्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में